थोड़ा सा चावल और थोड़ा सा दाल में बहुत ही बढ़िया Breakfast का रेसिपी आप घर पर आसान से बना सकते हैं। और ये खाने के लिए इतना सॉफ्ट है, मुलायम और बहुत Healthy Breakfast है। और इसका साथ में आप दही लीजिए या टमाटर का चटनी का साथ में मॉर्निंग Breakfast में, स्कूल का टिफ़िन हो या ऑफिस का टिफ़िन में आराम से आप दे सकते। चलिए शुरू करते हैं इसको कैसे बनाते हैं। इधर देखिए जो urad dal है, इधर हम 300 ग्राम का यूज़ किया हूँ। और आपका जो Rice है, नॉर्मल Rice, इसको इधर हम 700 ग्राम, एक किलो का रेसिपी है। और इसमें एक चम्मच जो मेथी है ना, आपको इस तरह से मिक्स करके पानी में भिगो देना है और अच्छा तरीका से आपको वॉश कर लेना है ताकि जो वाइट स्ट्रेच है पूरा निकल जाना चाहिए। और इसको कम से कम आप तीन चार घंटा भिगो लीजिए, ठीक है। भिगोने के बाद में इसको आपको पेस्ट कर लेना है, अच्छा से वॉश कर लीजिए, उसका बाद इसको छोड़ दीजिए। देखिए चार घंटा के बाद इस तरह से कुछ कंडीशन है। और इसको क्या ना पेस्ट कर लेना है आपको, पेस्ट एकदम अच्छा से कर लेना है। पेस्ट आपको मिक्सी का जार में, बहुत ही Healthy Breakfast है, मॉर्निंग का टाइम में खाने के लिए बहुत बढ़िया रहता। ऊपर से आप कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसा गाजर हो गया, बीन्स हो गया, कोई भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए पेस्ट मेरा कुछ इस तरह से बनकर रेडी है। पेस्ट देखिए कितना बढ़िया बना हुआ। और पेस्ट बनाने का बाद में इसको कम से कम ओवरनाइट तक आपको रात भर तक छोड़ देना है इसमें, ताकि अच्छा तरीका से जो सेट हो जाए। इसके लिए आपको मतलब ओवरनाइट रात भर आपको छोड़ देना है। रात भर छोड़ने के बाद में जिस टाइम बनाना है आपको इसको रेडी करना है। इसमें देखिए स्वाद अनुसार नमक आप इसको ऐड करना है आपको। कम से कम सात घंटा तक आप इसको छोड़ दीजिए बाहर में कोई ढक्कन लगा के, ताकि अच्छा से सेट हो सके। अब देखिए स्वाद अनुसार नमक इसमें हम ऐड कर चुका हूँ और इसको बढ़िया से मिक्स कर लीजिए। अब इधर देखिए थोड़ा सा ऑनियन है, धनिया पत्ता है, ग्रीन चिली और छोटा छोटा टमाटर देखिए कट कर लिया हूँ। आप चाहे तो इसमें गाजर भी थोड़ा ऐड कर सकते हैं। आपको एक नॉनस्टिक का पैन लेना है और इसमें एक चम्मच आपको जिस साइज में बनाना है, बड़ा या छोटा, वही साइज में आप पर इसको डाल लीजिए। ऊपर से देखिए पूरा भरपूर जितना वेजिटेबल आप जो दिल चाहे इसका ऊपर में आप डाल सकते हैं। इधर तो हम यूज़ किया हूँ बारीक कटा हुआ प्याज है और ग्रीन चिली है और आपका धनिया पत्ता और छोटा-छोटा कटा हुआ टमाटर है। अब देखिए कितना बढ़िया लग रहा और ये खाने के लिए बहुत ही अच्छा है। ऊपर से थोड़ा सा आपको नमक ऐड करना है और ऊपर से देसी घी थोड़ा सा यूज़ करेंगे। ये देखने के लिए जितना बढ़िया लग रहा है ना, खाने के लिए और भी अच्छा है। आप दही का या टमाटर का चटनी बोलिए, धनिया का चटनी का साथ में मॉर्निंग में Breakfast में खाइए, बहुत ही हेल्दी रहता और आपके हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहता। इसको क्या करेंगे ना, ऊपर से ढक देंगे, थोड़ा सा एक मिनट के लिए ढक देंगे, जैसे ये थोड़ा अच्छा तरीका से ऊपर में भी पक जाना चाहिए। देखिए बहुत ही अच्छा तरीका से पक चुका है। इसको और एक साइड में थोड़ा सा इसको इस तरह से पलट देना है।
ताकि जो वेजिटेबल है ना थोड़ा अच्छा से इसमें सेट हो जाए। और इसको बस थोड़ा सा इसको पलटने के बाद में इसको निकाल, फिर इसको निकाल लेना। ये जो Breakfast देखिए बनकर रेडी है, ये देखिए कितना बढ़िया बना हुआ। आशा करता हूँ आज का जो रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। ये देखिए बनकर गर्मा गर्म Breakfast आपको रेडी है, चावल और थोड़ा सा दाल से। इसको दही लीजिए, टमाटर का चटनी का साथ में एंजॉय कीजिए। मज़ा आए तो प्यार से एक कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।